तो दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे मेटा राइट मैनेजर कैसे अप्लाई करें। जी हाँ दोस्तों, लेकिन उससे पहले आपको जानना भी ज़रूरी है राइट मैनेजर काम कैसे करता है, इसके फ़ायदे क्या क्या हैं। अगर आप भी फेसबुक क्रिएटर हैं, आप भी फेसबुक पे काम करते हैं तो सबसे पहले मैं इसके फ़ायदे बता देता हूं, उसके बाद फिर हम अप्लाई करेंगे। तो देखिए इसके दो फ़ायदे हैं। दो फ़ायदे क्या है, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, अगर आपको राइट मैनेजर मिल जाता है, अगर आपकी वीडियो पूरी दुनिया में कहीं भी कोई भी बंदा यूज़ करता है, चाहे वो 1 मिनट की हो, चाहे 2 मिनट की हो, चाहे 3 मिनट की हो, अगर कोई भी बंदा यूज़ करता है तो आपको पता चल जाना है किसके ज़रिए, राइट मैनेजर के ज़रिए। इससे आप क्या करेंगे, इससे आप कॉपीराइट दे सकते हैं। कॉपीराइट अगर दे देंगे तो कुछ रेवेन्यू उसको मिलेगा, बाकी का फेसबुक आपको उठा के देगा। इसका मतलब ये हुआ, अगर आपने अपने पेज पे वीडियो अपलोड कर रखी है तो उससे तो आप कमा ही रहे हो, प्लस आपकी वीडियो अगर कोई यूज़ कर रहा है तो उससे भी आपकी अर्निंग होगी, जो दूसरे लोग यूज़ कर रहे हैं उससे भी आपकी अर्निंग होगी। सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है, ठीक है, आप कॉपीराइट दे सकते हैं, इससे अच्छी खासी रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। दूसरा फ़ायदा बता दूं, दूसरा फ़ायदा ये, जिस कंट्री में इन स्ट्रीम एड एलिजिबल नहीं है, जैसे पाकिस्तान, नेपाल, कुवैत, बहुत सारी कंट्री ऐसी हैं जिन कंट्रीज में एलिजिबल नहीं है अभी तक इन स्ट्रीम एड, तो वो लोग भी इसके ज़रिए अपना इन स्ट्रीम एड मोनेटाइज कर सकते हैं अपनी कंट्री में, अपनी कंट्री का बैंक लगा के, अपनी कंट्री की डिटेल डाल के मोनेटाइज कर सकते हैं। उसके बाद आप काम करेंगे और आप उससे अर्निंग कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए राइट मैनेजर आपके पास होना ज़रूरी है। अब बात आती है इसको अप्लाई कैसे करेंगे, कैसे मिलने वाला है, तो सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है जमाल और स्वागत है आपका Jamal Tech Support पे। तो कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। सबसे पहले जो आपको काम करना है, सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ब्राउजर में आपको अपना फेसबुक लॉगिन कर लेना है। सबसे पहले ये काम करना है, फेसबुक को लॉगिन करना है, ठीक है। अब लॉगिन के बाद क्या करना है हम आगे आपको बताता हूँ। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ क्रोम ब्राउजर पे और यहाँ पे नजर आ रहा आपको गूगल, ठीक है। इसमें हमने कुछ सर्च करना है, लेकिन उससे पहले आपको मैंने बताया है आप अपना फेसबुक पहले लॉगिन कर लेंगे। यहाँ पे आप लिखेंगे facebook.com, जैसे यहाँ पे लिखते हैं facebook.com, ऐसे लिख के उसके बाद आपकी आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ पे आप लॉगिन कर लेंगे। ऑलरेडी मेरा लॉगिन है, ठीक है। तो ये लॉगिन आपने कर लिया। दोबारा से जाएंगे गूगल पे। गूगल पे यहाँ पे आपको सर्च करना है Meta Rights Manager, यही आपको सर्च करना है। अब देख सकते हैं यहाँ पे लिख के आ गया Meta Rights Manager, इस पर क्लिक कर देंगे। ऐसे क्लिक कर देना, बड़ा ही सिंपल तरीका है, बस आपको तरीके से समझ लेना है। उसके बाद देख लें यहाँ पे लिख के आ रहा है राइट मैनेजर, इस पर क्लिक कर देंगे। ये फेसबुक की ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है, आपको डरने की जरूरत नहीं है। आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, इसको एक्सेप्ट कर लेंगे और यहाँ पे आपको एक एरो नजर आएगा, इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर जैसे क्लिक करते हैं यहाँ पे नीचे लिख के आएगा रिक्वेस्ट एक्सेस, ठीक है, आपको इस पर क्लिक कर देना है रिक्वेस्ट एक्सेस पे।
आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको करना क्या है, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको नजर आएगा आपके जितने भी फेसबुक पेज होंगे यहाँ पे सारे के सारे आपको नजर आएंगे, ठीक है। यहाँ पे सारे के सारे नजर, हालांकि मैं ब्लर कर रहा हूँ फॉर सिक्योरिटी रीजन, ठीक है। यहाँ पे जो भी आपके पेज होंगे सारे के सारे नजर आ जाएंगे। उसके बाद आपको करना क्या है, जिस भी पेज पे आपको राइट मैनेजर का टूल लेना है, ठीक है, उस पेज पे आप क्लिक कर देंगे। तो मैंने ऐसे क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे नीचे देख सकते हैं, थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलता है, वीडियो, इमेज, ऑडियो। तो जाहिर सी बात है हम वीडियो के लिए ले रहे हैं तो इस वीडियो पे ऐसे क्लिक कर देंगे। वीडियो पे जैसे आप क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ नया इंटरफेस आएगा। नीचे आप देख सकते हैं बहुत कुछ है। आपको करना क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ है इंडिविजुअल क्रिएटर, इस पर क्लिक कर देंगे। इंडिविजुअल पे आपने क्लिक कर दिया। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है प्राइमरी राइट्स होल्डर, ठीक है। यहाँ पे आपको अपना नाम देना है, आपको अपना नाम देना है, ठीक है। तो जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अपना नाम, ये मैंने लिख दिया अपना नाम, ठीक है। ऐसे आप भी अपना नाम लिख देंगे। फिर से बता रहा हूँ, आपको अपना ही नाम लिखना है, जो भी आपका नाम होगा फेसबुक पे, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं, उसके बाद आपको करना क्या है, नीचे देख सकते हैं, नीचे लिखा हुआ है how often do you publish content, ठीक है। इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर जैसे क्लिक करते हैं, ये पूछ रहा है आप जो है कंटेंट कब डालते हैं, डेली डालते हैं या हफ्ते में डालते हैं या महीने में डालते हैं, ठीक है। तो हम कर देंगे सेकंड नंबर वाला, a few time a week, मतलब हफ्ते में कभी भी डाल देते हैं एक वीडियो, ठीक है। ये मैंने कर दिया। उसके बाद आपसे नीचे पूछ रहा है have you issued a copyright report on Facebook before, मतलब आपने इससे पहले किसी को कॉपीराइट दिया है, तो हमने नहीं दिया तो इस पर नो कर देंगे, ऐसे नो कर देंगे। उसके बाद देख लें यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे लिंक का, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान देनी है, जिस पेज पे आप Rights manager Apply कर रहे हो उसी पेज पे आपकी कोई बहुत सारी वीडियो होगी, उसमें से एक वीडियो की आप लिंक कॉपी करेंगे और यहाँ पे लाके आप उस वीडियो का लिंक यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। ऐसे जैसे ये मैंने पेस्ट कर दिया, ठीक है। ये मैंने वीडियो की लिंक यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे आ जाते हैं, यहाँ पे देखें यूट्यूब है, वेबसाइट है, अदर। यहाँ पे यूट्यूब की आप लिंक दे सकते हैं अगर आप यूट्यूब चलाते हैं, Instagram चलाते हैं तो Instagram की लिंक यहाँ पे दे सकते हैं। अगर आपके पास कोई वेबसाइट है तो वेबसाइट की लिंक यहाँ पे आप दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखें नीचे आप कुछ लिखना चाहें तो आप लिख भी सकते हैं रिक्वेस्ट करने के लिए, ठीक है, लेकिन ये ऑप्शनल है तो आपकी मर्जी, आप लिखें या ना लिखें। उसके बाद आपको करना क्या है, नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ईमेल का, देख लें यहाँ पे ऐड your email address. यहाँ पे आपको एक ईमेल आईडी डालनी है जो आपके मोबाइल में लॉगिन हो, ताकि जब आपके पास मेल आए तो आपको पता चले कि हाँ मुझे अप्रूवल मिला या नहीं मिला। अब जैसे आप ईमेल आईडी डाल देते हैं, यहाँ पे आपके सामने नजर आएगा सेंड वेरिफिकेशन कोड, यहाँ राइट साइड में आपको नजर आएगा, इस पर क्लिक कर देंगे इसे। अब जैसे ही हम सेंड वेरिफिकेशन कोड पे क्लिक करते हैं उसके बाद हमारे ईमेल आईडी पे एक ओटीपी आएगी। अब यहाँ देख सकते हैं फेसबुक की तरफ से मुझे मेल आ चुका है और मेल में ये कोड है, देख लें यहाँ पे एक कोड नज़र आ रहा है, मैं इसको कॉपी कर लूँगा।
ये कर लिया कॉपी, दोबारा से हम जाएंगे उस एप्लीकेशन पे, यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे कोड जो है पेस्ट कर देंगे। ठीक है, पेस्ट करने के बाद आपको करना है वेरीफाई। यहाँ पे लिख के आ रहा है वेरीफाई, इस पर क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हैं वेरीफाई हो चुका है। उसके बाद हमने करना क्या है, नीचे लिख के आएगा रिक्वेस्ट एक्सेस, इस पर क्लिक कर देंगे। रिक्वेस्ट एक्सेप्ट पे जैसे क्लिक करते हैं उसके बाद आपका काम खत्म हो जाता है। उसके बाद हमें इंतज़ार करना होता है, इंतज़ार करना है 24 से 48 घंटे तक, क्योंकि 24 घंटे भी लग सकते हैं, 48 घंटे भी लग सकते हैं हमें फेसबुक का रिप्लाई आने में कि ये हमारा अप्रूवल हो गया या नहीं हुआ। तो अगर आपका अप्रूवल हो जाता है Rights manager तो आप यूज़ कर सकते हैं, यूज़ करके इससे भी आप अर्निंग करने का ज़रिया बना सकते हैं। और जिन लोगों की कंट्री में इन स्ट्रीम ऐड मोनेटाइज नहीं होता है तो इसी तरीके से Rights manager आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको मिल जाता है तो यहाँ से आप जो है अपना इन स्ट्रीम ऐड मोनेटाइज कर सकते हैं। बिल्कुल ही आसान है ये तरीका दोस्तों, बड़ा ही सिंपल तरीका था दोस्तों अप्लाई करने का, जो मैं आपको वीडियो में बता चुका हूं। लेकिन एक बात और आपको बताता चलूं, ये जो फीचर है Rights manager का जो फीचर है, ये वही लोग यूज़ कर सकते हैं जो ओरिजिनल कंटेंट डालते हैं। ऐसा नहीं कि आप कॉपी कंटेंट डालते हैं तो आपको भी मिल जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जिनकी ओरिजिनल वीडियो है फेसबुक पे वही लोग Rights manager ले सकते हैं, अन्यथा और कोई भी नहीं ले सकता है। फेसबुक आपका अप्रूवल ही नहीं देगा। तो यही था दोस्तों आज की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हो। बस अच्छी लगी हो तो लाइक वाला बटन जरूर दबा दो। नीचे एक बटन दबाना है भाई, इसमें पैसे थोड़ी आपके लगने वाले हैं, सिर्फ दबा दो, लाइक वाला बटन दबा दो। तो मिलता हूँ जल्दी आपसे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।